गदर्टू करेगी ओमजी टू से चाहदा कमाई एडवांस बुकिंग में बिके हजार उटिकेट अक्षे की फिल्म का रहा यह फिल्म ओमजी टू और गदर्टू एक साथ सिनेमा गरंब और धमाल मचाने के लिए तयार है और इस कड़ी में दोनों फिल्मों के बिज कड़ी सकती है देखते हैं गदर्टू एडवांस बुकिंग में क्या रहा कलेक्शन इस अगस्त एक के बाद एक बड़ी फिल्में रिलेज होने के लिए तयार है स्वतंतरादा दिवस से पहले 11 अगस्त को दो बड़ी हिट फिल्में का सिपकल रिलेज होने के लिए पिल्कुल रे बता दे कि पिछले साल भी रक्षे कुमार की रक्षा बंदन और आमिर खान की लाल सीच चड़ा एक दिन सिनेमा घर उपर रिलेज हुई थी दोनों ही फिल्में बॉक्स ओपिस पर सूपर फ्रॉप हो चुकी थी वहीं गदर एक प्रेम कथा की जबरदस्त कामियाग गिबी के पाद इसके दूसरे पार्ट गदर टू मियकर्स को कोई रिस्क नहीं लेना चाहते पर इसके लिए इन्होंने एडवांस बुकिंग की सिवाद कर दी थी गदर टू ने बेचे दस हजार से जदा टिकट पिंक विलां की रिपोर्ट के माने तो एडवांस बुकिंग के लि लिए कहां जा रहा है कि फिल्मा अपनी ओपनिंग पर 25 करोड रुपे तक का कलेक्शन कर देगी ओंजी टू का रहा यहाल अक्से कुमार की ओंजी टू भी गदर टू के साथ ही सिनेमा गरों में रिलीज होगी फिल्म ने अब तक PVR के लिए 1100 टिकेट, आइनोक्स के लिए 500 टिकेट और सिनेमा पॉलस के लिए 350 टिकेट बेचे हैं इस तरह फिल्म ने गदर टू से आधा कलेक्शन ही किया है बता दे कि ओंजी टू को लेकर काफी विवाज भी चल रहा है जिसके बाद फिल्म काफी बदलाव करते हुए एस सर्टिपिकेट दिया गया था यह है कहा जहां गदर टू भारत और पाकिस्तान की जंगी कहानी है जिसमें सनी देवल और तारा सिह के खिर्दार में कमबेग कर रहे है जहां गदर टू और पाकिस्तान के जंगी कहानी है जिसमें सनी देवल तारा सिह के खिर्दार में कमबेग कर रहे है वही ओनी टू को सेक्स एज दंदार है पर कई सालों के बाद सन्नी पाजी आ रहे हैं देखते हैं क्या होगा इस फिल्म में बने रही है इस वीडियो के साथ वीडियो अच्छा लगए तो लाइक कोमेट शेयर जरूर करें फिर समय लगए कि नए वीडियो के साथ तब तक के लिए थानिवाद